हेलो गाइस तो कैसे हो आप लोग? दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक unboxing करके दिखाऊंगा एक प्रोडक्ट का जो कि आप सामने देख पा रहे हो, इलेक्ट्रॉनिक कॉम्पैक्ट स्केल। जी हाँ दोस्तों, मैंने फ़्लिपकार्ट से इसे ऑर्डर किया था और इसका प्राइस मैं लास्ट में आपको बताने वाला हूँ। तो मैंने इसका फ़्लिपकार्ट वाला जो ऊपर का रैपर था वो तो मैंने साइड कर दिया था, फाड़ के देख लिया था। तो चलिए फटाफट से देखते हैं क्या है इस बॉक्स में, कौन कौन से कंटेंट हमें मिलते हैं, क्या है इसके अंदर। तो आइए फटाफट से देख लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों बॉक्स के ऊपर देखते हैं कैसी प्रिंटिंग है। तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बॉक्स हमें देखने को मिलता है। इसके ऊपर प्रिंटिंग भी जो है काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे सामने बोल्ड अक्षरों में लिखा हुआ है compact sorry electronic compact scale. और उसके बाद से सामने एक बहुत बड़ा सा इसका इमेज यहाँ पे बोल्ड इमेज आपको लगा के दे रखा है। एस एफ चार सौ ए मॉडल है इसका। और सामने आप देख पा रहे होगे इसमें ढेरों बटन है, वो सब मैं आपको बाद में बताता हूँ। अगर एक साइड से हम इसे देखने की कोशिश करें तो यहाँ पे वेनेजिया करके कुछ अलग लैंग्वेज में लिखा हुआ है, पता नहीं रसियन है, चाइनीज़ है, भगवान जाने कौन सा लैंग्वेज है। और अगर बगल सॉरी दोस्तों बगल में इंग्लिश में भी लिखा है इलेक्ट्रॉनिक किचन स्केल बिल बैलेंसिया सॉरी वही अच्छा एक ही चीज़ लिखा हुआ है अलग अलग लैंग्वेज में। और यहाँ पे दोस्तों अगर देखते हो आप तो यहाँ पे आपको कुछ सिंबल्स वगैरह बने हुए हैं। I don't know इसके बारे में ये क्या चीज़ है। यहाँ पे लिखा हुआ है किस किस चीज़ में आप इसे यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे दिया हुआ है साफ मेंशन, आप इसे किचन में यूज कर सकते हो, इंडस्ट्रीज़ में भी यूज कर सकते हो, छोटी मोटी चीज़ों को तौलने के लिए लेबोरेटरीज़ में यूज कर सकते हो और ऑफिसेज में यूज कर सकते हो। और दूसरी साइड में देखते हैं तो यहाँ पे ये वाला जो मॉडल है इसमें ढेरों टाइप के मॉडल आते हैं, जैसे एक ग्राम से पॉइंट ज़ीरो वन ग्राम से लेके दो सौ ग्राम तक का मॉडल है। इसी तरह अलग अलग मॉडल है। मैंने जो मंगाया है वो point one gram point one gram से लेके और वन वन थाउजेंड ग्राम यानी एक किलो तक का है। तो बस दोस्तों चारों तरफ तो हमने देख ही लिया। आप चलते हैं फटाफट से इसे ओपन करते हैं और ओपन करके देखते हैं इसके अंदर क्या चीज़ दे रखा है। तो यहाँ से हम इसे साइड से ओपन करेंगे और खोलने वाला बहुत अच्छा तरीका दे रखा है इसमें। तो ये देखिए हम खोलते हैं तो यहाँ पे इस टाइप के बबल रैप में हमारा प्रोडक्ट देखने को मिलता है। इसे देख के मैं काफ़ी खुश रहा क्योंकि फ्लिपकार्ट ने जो इसके ऊपर से पैकिंग की थी वो भी बहुत ज़बरदस्त थी और ये बबल रैप में दिया हुआ है तो ये हमारे प्रोडक्ट को काफ़ी अच्छे से सिक्योरली हमारे यहाँ तक डिलीवर करता है। तो सबसे पहले इसे निकाल के साइड में रखते हैं और अंदर देखते हैं क्या मिलता है हमें देखने को। तो यहाँ पर आपको एक पता नहीं मैनुअल टाइप का मिलता है। हाँ, यूज़र मैनुअल है दोस्तों। इस पर स्पेसिफिकेशन वगैरह जो भी चीज़ें हैं सारी चीज़ें लिख रखी हैं। वैसे तो इसमें कुछ खास है नहीं कि इसमें यूज़र मैनुअल पढ़ा जाए। तो चलिए इसे साइड में रख देते हैं इस बॉक्स को और फटाफट से आपको प्रोडक्ट दिखाते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों मैं प्रोडक्ट को लेकर आता हूँ। अगर बबल रैप से इसे बाहर निकालते हैं तो प्रोडक्ट कुछ इस तरह देखने को मिलता है हमें। ये देखिए सामने इस टाइप का कुछ प्रोडक्ट देखने को मिलता है। मैं इस तरह कर दे रहा हूँ। यहाँ पे इसके ऊपर भी प्लास्टिक चिपकी हुई है, यानी प्रोडक्ट हमारा बहुत अच्छे कंडीशन में है और एक बिल्कुल नया है प्रोडक्ट दोस्तों। और यहाँ पे सबसे पहले आप बात करते हैं इस पे क्या-क्या मिलता है हमें। तो ये है दोस्तों जो स्केल है उसका ऊपर का ये है एरिया जहाँ पे आप अपने प्रोडक्ट को रखोगे, जिसे भी आपको वेट करना होगा। यहाँ पे अगर हम देखें तो S F four hundred A model number लिखा हुआ है इसका। यहाँ पे एक बहुत बड़ी एल सी डी स्क्रीन दी गई है जो कि ग्रीन कलर में लाइट अप होती है तो ये भी ठीक है, बहुत बड़ी स्क्रीन है तो इसलिए आप इस पर देख सकते हो कितनी क्वांटिटी आप मेज़र कर रहे हो। अगर बगल में बात करें दोस्तों तो यहाँ पे पाँच बटन दिए गए हैं अलग अलग सबसे पहले रेड बटन की बात करते हैं, ये ऑन ऑन और ऑफ़ बटन है, मैं एक मिनट फोकस कर देता हूँ इसे। ये देखिए दोस्तों, ये ऑन ऑफ़ बटन है, उसके बाद से दोस्तों बगल में मोड दिया हुआ है, ये टेयर करके दिया हुआ है, लाइट दिया है और पी सी एस पता नहीं, देखते हैं इसके बारे में क्या है, मैं अभी आपको समझाता हूँ। अगर पीछे की तरफ़ साइड में देखें तो यहाँ पे दोस्तों आप एडाप्टर से भी लगा सकते हो, वैसे इसमें डबल ए बैटरी भी लगती है, लेकिन आप अगर चाहो तो बैटरी से चलाओ या फिर चाहो तो आपको एक एडाप्टर अलग से परचेज करना पड़ेगा जो कि करीब पचास रुपये का मिलेगा और उससे आप इसे चला सकते हो। अब चलिए दोस्तों आपको दिखाते हैं इसके बाद से दूसरे साइड में इसमें, अब इस साइड में आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। पीछे, अब पीछे की तरफ़ आते हैं दोस्तों तो ये है आपका सेल वाला कंपार्टमेंट। यहाँ पे सेल वाला कंपार्टमेंट है और तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे सेल वाला कंपार्टमेंट है। यहाँ पे थोड़ा सा आपका यूज़र मैनुअल टाइप में सारी चीज़ें, प्रोडक्ट डिटेल दिया हुआ है, जैसे डिजिटल स्केल है, ऑटो जीरो रीसेटिंग और और बाकी चीज़ें हैं। यहाँ पे आपको ग्रिप देने के लिए ये ब्लैक कलर के रबर्स लगे हुए हैं, जिससे आप किसी भी सरफेस पर रखते हो तो उस पर ये ज़्यादा वो नहीं होते हैं, स्लिप नहीं करते हैं। और बाकी तो इसमें कुछ है नहीं। तो चलिए फटाफट से इसमें सेल लगाते हैं। और इसमें दोस्तों, इसमें हमें दो सेल भी मिलता है। ब्लैक हॉर्स पता नहीं कौन सी चाइनीज़ कंपनी है, भगवान जाने। ब्लैक हॉर्स कंपनी का दो डबल ए बैटरी मिलता है, जो डेढ़ डेढ़ वाट का है। तो ये बैटरी निप्पो या फिर जो आता है अलग अलग बैटरी आती है, उनका भी आप लेके यूज़ कर सकते हो। तो चलिए फटाफट से इसे लगा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से हम बैटरी को इंस्टॉल कर देते हैं और उसके बाद से इसे लगा देते हैं। यहाँ बैटरी इंस्टॉल करते ही आप सामने देख पा रहे हैं कि हमारा जो है एलईडी जो स्क्रीन है वो लाइट अप हो चुकी है। मैं यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश कर, ये देखिए दोस्तों एलईडी स्क्रीन लाइट अप हो चुकी है और अब मैं आपको यहाँ से ऑफ़ कर देता हूँ दोस्तों और अब मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसे ऑन कर दिया। एक मिनट मैं मोबाइल को हाथ पे ले लेता हूँ अपने। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे ऑन कर दिया। यहाँ पे आपको ग्रीन कलर की लाइट देखने को मिलती है और अगर मैं थोड़ा सा पास में लेके जाऊँ इसको तो यहाँ पे आपको एक ग्राम देखने को मिलता है, जी यानी ग्राम पे चल रहा है। और ये दोस्तों ऑन ऑफ़ का बटन है, तो इसको दबाते ही ऑफ़ हो जाएगी लाइट, मतलब पूरा स्केल आपका ऑफ हो जाएगा और इसे ऑन करते ही ऑन हो जाएगा। तो ये तो बहुत ही जेन्युइन चीज़ है। अब बगल में देखते हैं दोस्तों मोड वाला जो ऑप्शन है, तो मोड वाले ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, तो आप यहाँ देखेंगे यहाँ जो ग्राम लिखा हुआ है, यानी आप किलोग्राम या ग्राम में जब वेट करते हैं उसे आप दबा दोगे तो ये देखिए ऑन में वेट करने लगेगा, ठीक है। उसके बाद से अगर मोड को एक बार और चेंज करेंगे तो एल बी यानी पाउंड में वेट करेगा और उसके बाद से एक बार और चेंज करेंगे तो डायरेक्ट किलोग्राम में वेट करना शुरू कर देगा। ये एक मिनट में आपको दिखा, ये देखिए किलोग्राम में वेट करना शुरू कर। तो यहाँ पे टोटल चार मोड हमें देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आते हैं टीयर का। टीयर का मतलब होता है दोस्तों, जैसे आपने देखा होगा कि दुकानों पे इसके ऊपर एक बकेट रखा होता है जिसके जिसके अंदर वो अपना प्रोडक्ट जो भी सामान होता है वो आइटम डालते हैं और उस पर तौल के देते हैं। तो ये वही चीज़ है जैसे मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए कि मैं इस बॉक्स को बॉक्स को इसके ऊपर रख देता हूँ तो इस बॉक्स का खुद का वेट है एट्टी फाइव ग्राम्स, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। तो अब जैसे मान लीजिए दोस्तों कि ये ये बकेट है, इसके अंदर मुझे सामान रखना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो टीयर का बटन है उसे मैं एक बार प्रेस कर दूंगा।
तो यहाँ जो रीडिंग है वो जीरो हो जाएगी, ठीक है। अब मैं इसके ऊपर अगर कोई भी सामान रखता हूँ तो वो जीरो से मेजर करेगा। जैसे मैंने अपना हाथ रखा तो ये देखिए ये जीरो से मेजर कर रहा है। और वही अगर इसे हटाते हैं तो ये माइनस का 85 ग्राम दिखाने लगेगा। तो फिर से हमें एक बार टीयर दबाना होगा और फिर ये जीरो हो जाएगा। तो अब आप समझ गए होंगे ये किस काम में आता है। अब दोस्तों यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे लाइट का ऑप्शन दिया हुआ है। लाइट का ऑप्शन है कि अगर आप डे लाइट में से यूज कर रहे हो, अगर आप लाइट नहीं यूज करना चाहते हो, जलाना चाहते हो तो लाइट ऑफ हो जाएगी, लेकिन आपका स्केल ऑन ही रहेगा। इससे क्या होगा कि आपकी बैटरी बचती है बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे हम लाइट ऑन कर लेते हैं। और दोस्तों यहाँ पे पीसीएस का मतलब कुछ दिया हुआ है, लेकिन पीसीएस का मतलब है कि आप इस पर कोई भी चीज़ अगर प्रोडक्ट रखते हो, जैसे मान लीजिए कि जैसे मान लीजिए कि आप कॉइन इसके ऊपर, एक मिनट मैं इसे लगा देता हूँ। जैसे मान लीजिए दोस्तों कि आप इसके ऊपर कोई कॉइन, जैसे आप इसको ऑफिस में यूज करते हो और वहाँ पे आपको सौ रुपये के एक एक रुपये के सौ सिक्के मिले हैं, ठीक है। तो आप दोस्तों एक एक रुपये का एक एक सिक्का अगर गिनने बैठोगे तो सीधा सा बात है कि आपको काफ़ी टाइम लगेगा और सौ या हज़ार सिक्के हों तो बहुत ज़्यादा आपका टाइम कंज्यूम होगा। तो इसके ऊपर एक ये जो पीसीएस वाला दिया हुआ है ऑप्शन दोस्तों, वो ऐसा ऑप्शन है कि आप इस पर एक रुपये का एक सिक्का रख दो और उसका जो भी वेट होगा वो वेट इस पर काउंट करेगा। उसके बाद से आप इस पीसीएस वाले बटन को होल्ड किए रहोगे, होल्ड और मतलब प्रेस करके इसको होल्ड किए रहोगे थ्री सेकेंड के लिए। जब थ्री सेकेंड के लिए आप इसे प्रेस करके होल्ड करोगे तो ये जो इसकी मेमोरी है ना वो उस सिक्के की वेट को मेमोराइज कर लेगी। उसके बाद से आप जब भी इस पर सौ रुपये का जो सौ सिक्के हैं एक एक रुपये के उसको ऊपर रखोगे तो वो ऑटोमेटिक उसको माइनस पर उसको वो मतलब एक एक पैरामीटर मान लेगा आपके एक रुपए के सिक्के के वेट को, और फिर वो टोटल वेट से उसको डिवाइड करके आपको नंबर आप मतलब क्वांटिटी बता देगा कि कितने सिक्के इस पैकेट में रखे हुए हैं। तो ये दोस्तों ऑफिशियल यूज के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ मुझे देखने को लगा है इसके अंदर। तो मुझे तो फाइनली दोस्तों ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा। फ्लिपकार्ट की तरफ से बहुत, फ्लिपकार्ट को बहुत बहुत thank you, क्योंकि उसने बहुत अच्छे से इस प्रोडक्ट को बेचा, बहुत अच्छे से फ्लिपकार्ट को बहुत बहुत thank you क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छे से बहुत ही वेल कंडीशन में इस प्रोडक्ट को मेरे तक पहुंचाया। और दोस्तों अगर आपको प्रोडक्ट अच्छा लग रहा हो तो नीचे लिंक में मैं इसका डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप वहां से जाके परचेज कर सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों ये बहुत ही जेन्युइन प्रोडक्ट है और हर घर में तो होना ही चाहिए, आदमी कुछ भी सामान लाता है तो वेट तो कभी-कभी हमें खुद लगता है कि वेट कुछ ऊपर नीचे है तो हम वेट करके देख लेते हैं।